अस्सलामुअलैकुम everyone, you are watching my channel Sumayia Rameez and it's me Sumayia Rameez just for you. Makeup professional classes के अंदर आप सबको वेलकम। आज की क्लास थंबनेल देखकर ही आपको आइडिया हो गया होगा कि हम आज किस बारे में बात करने वाले हैं। आज बिगिनर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। हम eye makeup classes का स्टार्ट ले चुके हैं। अब आप लोग बहुत सारे eye makeup सीखने वाले हैं, लेकिन इस वीडियो में हम बहुत ही बेसिक टॉपिक लेके चलेंगे, बहुत ही आसान करके आप लोगों को समझाएंगे ताकि आप अपनी फील्ड में इन चीज़ों को जब नोट डाउन कर लें तो आगे जब आप ट्रेनिंग्स देने लगेंगे तो ये टॉपिक आपके बहुत काम आएगा। किसी भी चीज़ को स्टार्ट लेने के लिए बहुत नीचे से स्टार्ट करना पड़ता है ताकि हर तबके का शख्स जो है, स्टूडेंट जो है, वो इस चीज़ को समझ सके। अब हम यहाँ पर अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को कहीं से स्किप नहीं कीजिएगा क्योंकि आगे आने वाला क्वेश्चन आप लोगों के साथ मैं यहाँ शेयर कर रही हूँ। लास्ट क्वेश्चन का जिसने भी आंसर दिया था, eye shadow cut crease brush was right answer. Thank you so much कि आप लोग चीज़ों को याद रखे हुए हैं। Let's start. सबसे पहले तो यहाँ पर मैं एक रफली सा आई का स्केच तैयार कर लेती हूँ ताकि आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप मैं ये चीज़ें बता सकूँ। एक आईब्रो को हमने सबसे पहले अपने eye makeup के अंदर सेट करना होता है। मैं आईब्रो भी स्केच कर देती हूँ, एक बेसिक सा पैटर्न बना देती हूँ ताकि आपको उस चीज़ को ईजिली समझने में आसानी हो जाए। दूसरी चीज़, मैं डायरेक्ट फेस पे अप्लाई करूँगी तो भी आपको इसी तरह समझ में आएगा और जब हम पेपर वर्क करते हैं तो बहुत अच्छा समझ में आएगा क्योंकि ये पेपर वर्क आप लोगों की ट्रेनिंग्स के लिए, थ्री क्लासेस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके जी, मैंने एक तो क्लोज्ड आई बना ली है, साथ ही मैं एक ओपन आई बनाऊंगी ताकि हम अंडर आई वर्क को भी अंडरस्टैंड कर सकें। तो ये सिर्फ मेरे ही, सिर्फ और सिर्फ मेरे स्टूडेंट्स के लिए है, ये सारी मेहनत और ये सारा प्लानर मेरे स्टूडेंट्स के लिए। अदरवाइज़ मैं नॉर्मल वीडियोस भी अपलोड कर सकती हूँ, डे रूटीन वीडियोस भी अपलोड कर सकती हूँ, व्लॉग्स भी अपलोड कर सकती हूँ, लेकिन ये कोर्स सिर्फ हमने अपने स्टूडेंट्स के लिए डिज़ाइन किया है। ओके जी, दूसरी चीज़, जो सर्टिफिकेट लेना चाहते हैं, सर्टिफिकेट के लिए इंटरेस्ट रखते हैं, instagram पे मुझे इनबॉक्स कर सकते हैं। बाकियों को मैसेजेस पहुंच चुके होंगे, आप लोग जल्द से जल्द रिस्पॉन्स करें और रजिस्टर्ड हो जाएं। तो जी यहाँ पर हमने एक रफ सा स्केच तैयार कर लिया है अपने आइज़ का। ओपन आई भी आपको समझनी है और क्लोज्ड आई को भी आपने समझना है। हमने अपने आई शेडो का पार्टीशन डिसाइड करना है और उसके हिसाब से ब्रशेस भी हमने डिसाइड करना है कि किस पार्ट में कौन सा ब्रश अप्लाई होने जा रहा है। आपको इस चीज़ का भी ध्यान करना है। आगे हम चीज़ों को समझते जाते हैं। सबसे पहले तो हम इसको लेबल कर लेते हैं कि किस पार्ट को कहते क्या है, क्योंकि नॉलेज आपको होनी चाहिए ताकि जब आप आगे डिलीवर करें तो आपका स्टूडेंट आसानी से समझ सके। ये पार्ट तो आपको पता ही होगा कि आईब्रो को हम ब्रो बोन, इस एरिया को ब्रो बोन कहते हैं, जिस हड्डी के ऊपर आईब्रो बनी है तो वो आईब्रो की बोन कहलाती है और वहाँ पे हम हाईलाइटिंग करते हैं। उसके नीचे आपको एक सलवट नज़र आती है, क्रीज नज़र आती है, जिससे जब हम आई खोलते हैं तो एक गहराई, एक डेप्थ होती है, उसे हम कहते हैं क्रीज एरिया। और इसी एरिया पे जब हम concealer से कट बनाते हैं तो हम इसको कट क्रीज कहते हैं, जो कि आजकल बहुत इन है। अब इस डायरेक्ट क्रीज के नीचे का जो एरिया है उसे हम कहते हैं सॉकेट एरिया, ठीक है ना। तो ये जो है सॉकेट एरिया कहलाता है, जिसमें हम भर भर के shimmer और Glitter की बौछार कर देते हैं और फिर हमें लगता है हाँ फाइनली हमने अपना मेकअप डन कर लिया। और ये भी खैर प्रैक्टिस के बाद ही सही होता है। नेक्स्ट हम आ जाते हैं लैश लाइन पर। ये एक लैश लाइन नज़र आ रही है। लैश लाइन के ऊपर हम देते हैं लाइनर। उस जो लाइनर वाला एरिया होता है हम उसको कहते हैं अपर लैश लाइन, और अपर लैश लाइन पे हम हमेशा लाइनर अप्लाई करते हैं। और उसको हम उसी तरह जब आप नीचे लोअर लैश लाइन पे आ जाएंगे तो वहाँ आप अक्सर काजल भी अप्लाई करते हैं, डेप्थ देते हैं, और लाइनर जो है वो हमेशा अपर लैश लाइन पर ही अप्लाई होगा। ओके जी, अब हम ओपन आई में भी सेम पार्टीशन को देख पा रहे हैं। आँख खोलने के बाद जो नेक्स्ट चीज़ नज़र आई वो क्या नज़र आई आपको? अंडर आई। जब हम आँख के नीचे वाले हिस्से में मेकअप करते हैं, आई शेडो लगाते हैं या Glitter लगाते हैं तो उसे हम अंडर आई एरिया कहते हैं। और जिस जगह हम काजल लगाएं या वाइट पेंसिल लगाते हैं उसे हम कहते हैं लोअर लैश लाइन या वाटर लाइन। वाटर लाइन आप यहाँ ऐड कर लीजिएगा, मैंने यहाँ मेंशन नहीं किया। उसे हम लोअर लैश लाइन भी कहते हैं और वाटर लाइन भी कहलाती है, जहाँ काजल या वाइट लाइन लगाई जाए। तो ये तो हो गया कुछ पार्टीशन जिसे आपको नोट डाउन करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप किसी को क्लासेस देना चाहें आगे तो ये चीज़ अपने पास रखें, दूसरा ख़ुद भी अंडरस्टैंड करें ताकि जब किसी को गाइड करें तो अच्छे से बताएं। Now next, जब आप अपना मेकअप करने लगेंगे तो ऑफकोर्स आपको मेकअप के लिए, eye makeup के लिए कुछ ब्रशेज़ रिक्वायर्ड होंगे। मेकअप ब्लेंडिंग ब्रशेज़ आपको जो है वो देखने होंगे कि आप किस क्वालिटी के ले रहे हैं, क्या ले रहे हैं। अब जब आपको ये चीज़ें पता चल गई, आपके पास एक क्लाइंट आ गया, तो आपको अब नेक्स्ट पता होना चाहिए आपका प्लानर क्या है। आप उस क्लाइंट को देख के सबसे पहले थीम आपके जहन में क्या आएगी, ड्रेस कलर। उस क्लाइंट ने क्या ड्रेस पहना है, उसके ड्रेस का कलर क्या है, जो मैं अपने eye makeup के हिसाब से सेट करूं। ड्रेस कलर आपको सबसे पहले पिक करना होता है, तभी आप डिसाइड करते हो कि इस ड्रेस कलर पे मुझे कौन सी लिपस्टिक रखनी है या इस ड्रेस कलर पे मुझे कौन सा नेल पेंट रखना है, इस ड्रेस के साथ मुझे अपने eye makeup के शेडो कौन से चूज़ करने हैं। तो इतना इंपॉर्टेंट है ना ये ड्रेस कलर का थीम अपने माइंड में रखना और उस हिसाब से माइंड बना लेना कि मुझे यहाँ क्या मेकअप देना है। Eye makeup डायरेक्टली एवं ही नहीं होता, कोई भी सूट पहन के आ गया आपने कुछ भी कर दिया, ऐसा नहीं है। आपको हर चीज़ माइंड में रेंडमली स्केच करनी पड़ती है। अब ये देखना है कि उस ड्रेस की थीम क्या है, क्या वो कल्चरल है, क्या ट्रेडिशनल है, क्या मॉडर्न है। कल्चरल ड्रेस पे आप मॉडर्न मेकअप कर दो, मज़ा नहीं करेगा। मॉडर्न ड्रेस है कोई और उसके ऊपर आपने देसी मेकअप कर दिया, मज़ा नहीं करेगा। तो इसका कॉम्बिनेशन आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, जो हम अपने आगे आने वाली वीडियोज़ में समझने जा रहे हैं। सेकंड, आपके माइंड में होना चाहिए कि अब मैं इस पर eye makeup कौन सा करूं, क्या स्मोकी आई करूं, ग्लिटरी आई करूं, जो ग्लॉसी आइज़ करूँ या सिंपल eye makeup करना है, क्या करना है। Then जब आई मेकअप डिसाइड हो जाता है तो आपने अपने एप्लीकेटर उठाने होते हैं कि अब मुझे इसमें कौन कौन से ब्रशेस की नीड पड़ेगी, क्या क्या मुझे रखना होगा इसमें। ब्रशेस फ़ौरन अपने साथ में आपने हैंडल करने हैं, फ़ौरन वो अपने अवेलेबल करना है। नहीं भी होता तो मेकअप आर्टिस्ट का आपको पता है वो होते हैं जुगाड़ी, वो कुछ भी करके अपनी जो है वो सेटिंग बना लेते हैं, क्योंकि उनकी इतनी प्रैक्टिस हो चुकी होती है कि कभी तो ये टाइम आ जाता है कि उनके ब्रशेस की उनको नीड ही नहीं रहती है। लेकिन जिन लोगों को ब्रशेस की आदत पड़ जाए ना, वो उसके बाद फिंगर से नहीं कर सकते। उसके बाद फोर्थ आपने डिसाइड करना है कि मुझे इस आँख में लाइनर लगाना है कि नहीं लगाना, लैशेज इस पर हैवी रखनी है क्या लाइट रखनी है। ये सारी चीज़ें जो है आपको अपने जहन में एकदम से पिक करनी होती हैं, ठीक है जी। तो ये सारी चीज़ों का ध्यान करना है। अगर आपको पहले ये पता चल जाए कि आपको इस पर लैश लगानी कि नहीं लगानी, या हैवी या लाइट, फिर आप मेकअप डिसाइड करते हो। और अगर आपको ये पता चल जाए कि आपने लाइनर देना है कि नहीं, विदाउट लाइनर वाला लुक रखना है, तो भी आपको मेकअप फ़ौरन पिक हो जाता है, यार मैंने ये चीज़ करनी है। अब साथ में आपको ये भी डिसाइड करना है इस आई मेकअप पे ग्लिटर जाएगा कि नहीं जाएगा। तो ये सारा प्लानर आपको बनाना है। ये सारी प्लानर कहाँ बनेगा, किसी पेपर पे नहीं, आपके माइंड में बनेगा। ये सब स्केच आपके जहन में बनेगा अपने क्लाइंट का ड्रेस देखते ही। तो फिर आप ईजिली अपना आई मेकअप फटाक से शुरू कर सकते हो। ओके जी, तो हमारा प्लानर झट से तैयार हो गया। अब आपने उठाना है एप्लीकेटर और शुरू हो जाना है। अब मैं एक छोटा सा रफली सा स्केच भी तैयार कर लूँगी आप लोगों के लिए। And last one thing, lenses. Lenses जो है ऑप्शनल है, आप कोई भी शेड रख सकते हो। लेंसेज के लिए बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं होती, किसी भी लेंस पे आई मेकअप चल जाता है, बहुत अच्छा चल जाता है, तो उसकी तो कोई टेंशन नहीं होती। लेकिन जब आप लोग आई मेकअप पूरा कर लो, कुछ लोग बाद में लेंसेज अप्लाई करते हैं तो उनको ज़्यादा आइडिया हो जाता है कि किस लेंस पे ज़्यादा उठ रहा है। अब आईब्रो के लिए मैं ये आईब्रो जेल भी यूज़ करती हूँ, आईब्रो जब डिफाइन करती हूँ, और मैं पाउडर से भी यूज़ कर लेती हूँ। जब आपके पास कोई पॉमेड नहीं है, क्रीम प्रोडक्ट नहीं है, ब्राउन आईब्रो जेल नहीं है, तो आप किसी भी आई मेकअप किट में से अपना इस तरह का शेड डिसाइड कर सकते हैं। कोई भी आई eye makeup किट है उसमें आपको ब्राउन की रेंज मिल जाए तो आप इस तरह के शेड उठा सकते हैं। तो आपने किसी भी चीज़ के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होना है, अपना काम शुरू करना है और एंड उसको अख्ताम तक पहुंचाना है। अब आपको एक एंगल ब्रश की ज़रूरत पड़ेगी जो मैं कि यूज़ कर रही हूँ। ये आप लोगों को सबको पता है कि इसे हम एंगल ब्रश कहते हैं। आगे आ रहा है सवाल, बिल्कुल आपको इंतज़ार होगा नए क्वेश्चन का, बिल्कुल मैं करने वाली हूँ। आईब्रो का मैंने लाइट सा पैटर्न तैयार कर लिया है। अब मैं इसके ऊपर प्रॉपरली अपना पाउडर लेकर उसे फिक्सिंग स्प्रे के साथ फिक्स करके अप्लाई कर रही हूँ। जैसे कि मैंने आप लोगों को ऑलरेडी अपनी वीडियो में बताया है, जो कि हम Day 8 की वीडियो अपलोड कर चुके हैं, जिसमें हमने आप लोगों को बताया है कि आपने आईब्रो कैसे डिफाइन करनी है, किस किस शेप की आईब्रोज़ बनानी है, किस फेस पे कैसी आईब्रो सूट करती है और किस तरह उसको फिनिशिंग देनी है, किस तरह से आपने ट्रांसफॉर्म करना है। वीडियो को आप लोग ज़रूर वॉच कर लीजिएगा। तो मैंने आपने गौर किया कि इस एंगल ब्रश से फिर मैंने इसको क्लीन करना है। जब आप एंड का एरिया आप कवर करने लगें तो आपने क्या करना है, अपने ब्रश को एक दफ़ा क्लीन कर लेना है। क्लीन करने के बाद आप इस तरह से शेड को आगे बढ़ाएंगे।
आगे बढ़ाते हुए आपका क्या होगा, वो एरिया थोड़ा नेचुरल नज़र आएगा। ठीक है, पीछे से आपने कलर डिपॉजिट करके उसको कंप्लीट करके आगे लाइट सा हल्का सा शेडो दे देना है उसी कलर के साथ। ब्रश आपका क्लीन होना चाहिए। ये आपकी आईब्रो डिफाइन हो गई। पेपर पे तो पेपर वाला वर्क होता है, स्किन पे स्किन की तरह से नज़र आता है। बहरहाल पैटर्न और मेथड यही है। नेक्स्ट हमने आईब्रो डिफाइन कर ली। अब हमारा आईब्रो को फिनिशिंग देने का पैटर्न क्या है, हम इस पर इस तरह के क्रीज ब्रश से फिनिशिंग देते हैं concealer की हेल्प से। ये आपको जस्ट मैं गाइड कर रही हूँ, लेकिन हम पेपर पे नहीं करने वाले। ठीक है जी। अब हमने क्या करना है, आईब्रो के बाद आ गया ब्रोबोन। हमने ब्रोबोन को हाईलाइट करना है सबसे पहले। उसके लिए अपना कोई भी shimmer पिगमेंट उठा लीजिए किसी भी पैलेट से। अगर आपके पास सिंगल है तो सिंगल ले लीजिए। एप्लीकेटर में आपने हल्का सा लेना है और फिर इस तरह से अपनी ब्रो बोन को डिफाइन करना है। ये मैं बिगिनर्स को एक मेथड बता रही हूँ कि eye makeup आप इस तरह से शुरू करें, छटपट छटपट हो जाएगा आपका मेकअप। बहुत आसान है, कुछ मुश्किल नहीं। आहिस्ता आहिस्ता आगे हम क्रिएटिव लुक्स की तरफ जाते जाएंगे और मॉडर्नाइज होता जाएगा हमारा मेकअप। इस तरह से हमने अपनी ब्रो बोन को हाईलाइट कर लिया। नेक्स्ट हम आ जाते हैं क्रीज लाइन। क्रीज लाइन को अब डिफाइन करना है। अब ब्रश को भी पकड़ना है आपने कि आप क्रीज पे काम कर रहे हो तो इन तीनों में से कौन सा ब्रश होना चाहिए। ऑफ कोर्स जो ब्रश थोड़ा पतला हो, क्योंकि क्रीज लाइन का एक लिमिटेड एरिया होता है, एक प्रिसाइज एरिया होता है, तो उसको एक प्रिसाइज ब्रश ही कवर कर सकता है। मैंने एक डार्क ब्राउन सा कलर ले लिया और क्रीज लाइन के अंदर इस तरह से करके अप्लाई कर रही हूँ। लाइट लाइट सी ब्लेंडिंग करनी है, ना ही कलर बहुत ऊपर तक जाए, ना ही कलर आपका सॉकेट एरिया में बहुत आए। ठीक है जी, इस तरह से कुछ इसकी लुक आती है। ठीक है जी, और आहिस्ता आहिस्ता हम उसको अपवर्ड ब्लेंड करते जाते हैं। तो हमारा ये हो गया क्रीज लाइन। अब आहिस्ता आहिस्ता आप अपने कलर को ब्लेंड करते करते कॉर्नर भी कवर कर सकते हैं, because आपको वो कवर करना है। तो इस तरह से आपका एक ये क्रीज लाइन पे आई शेडो आ गया, तो ये आपका नेक्स्ट स्टेप कवर हो गया। Blending is the most important. अगर आपको नहीं आती तो आप प्रैक्टिस करें, ब्लेंडिंग से ही आपका मेकअप प्रोफेशनल लगता है और बहुत क्लीन फाइन लगता है। कलर को आपने ब्लेंड नहीं करेंगे तो एक स्टेन सा बनेगा, ठीक है ना। अब हम इसको ब्लेंड करते हुए अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ आएंगे। हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या है, ऑफ कोर्स आपने उसको चेक करना है। सॉकेट एरिया, सॉकेट एरिया को कैसे कवर करेंगे। अब सवाल यहाँ आता है कि हम यहाँ पे shimmer पिगमेंट अप्लाई कर रहे हैं या फिर मैट, ये आपने खुद को डिसाइड करना है। मैंने एक shimmer पिगमेंट यहाँ से डिसाइड किया कैली जेनर के नाइस पैलेट से, और मैं इसको एंगल्ड फ्लफी ब्रश से जो है वो अप्लाई कर रही हूँ। अब कौन बताएगा कि इसकी बेटर एप्लीकेशन किस तरह होती है, मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। जिसने भी हमारी Day 4 की वीडियो को वॉच किया है कि पिगमेंट्स किस तरह अप्लाई करने, चाहे वो Glitter हो या shimmer हो, किस किस किस्म के shimmer होते हैं और उन्हें अप्लाई किस तरह किया जाता है ताकि वो लॉन्ग लास्टिंग हो। तो आपने मुझे बताना है कि shimmer पिगमेंट जो होता है, जो प्रेस shimmer होता है, उसे कैसे अप्लाई किया जाता है जिसमें बेटर रिजल्ट आए। ठीक है जी, अब ये सवाल की वजह से यहाँ पे मैंने कुछ एप्लीकेशन में आपको ऑप्शन ऑप्शन छोड़ा है। अब हमारे ये तीन चीज़ें कंप्लीट हो गई हैं, ठीक है। अब मैंने रफली से स्केच दे दिया ओपन आई का, ताकि हम बाकी एरिया को कवर करके दिखा सकें कि बाकी एरिया कवर होना किस तरह करना है। और सबसे इम्पॉर्टेंट और सबसे टिपिकल चीज़ ही जो है हमारी नेक्स्ट चीज़ है, जो कि है under eye makeup. Under eye makeup बहुत सारे लोग नहीं करते और जो नहीं करते तो उनका मेकअप एक ड्राइंग सा लगता है। जो लोग इसे करते हैं तो उनका मेकअप थ्री डी लगता है। तो अपने मेकअप को थ्री डी दिखा दिखाने के लिए, अपने फीचर्स को बैलेंस रखने के लिए आपको अंडर आई लुक भी करनी पड़ती है, चाहे वो आप लाइट करें, डार्क करें, जैसे भी आप करें, पर आपको ये हल्की सी डेप्थ दिखानी होती है। अंडर eye makeup करने के लिए हमें एक प्रिसाइज ब्रश की ज़रूरत है। ऑफकोर्स छोटा एरिया है तो थोड़ा पॉइंटेड ब्रश ही चाहिए होगा, जो पिगमेंट को प्रॉपर यहाँ पर डिपॉजिट भी कर सके और ब्लेंडिंग के बाद हमारी लुक मैस ना हो, रफ ना लगे और डिस्टर्ब ना हो हमारा concealer. आहिस्ता आहिस्ता आपने अपने पिगमेंट को रखना है, आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ाना है बहुत ही हल्के हाथ से, और सिर्फ अपने ब्रश के टिप को यूज़ करना है। पूरा ब्रश नहीं उठा के हमने रगड़ना, झाड़ू नहीं लगानी है, हमने सिर्फ इसके टिप को यूज़ करना है ताकि पतला सा एक जो कलर है हमारी एक लाइन बना दे। Then उसको आहिस्ता आहिस्ता हम ब्लेंड करेंगे। जब हमारा ब्रश के अंदर से सारा कलर निकल चुका होगा, आई पे लग चुका होगा, फिर उसके एजेस को हम ब्लेंड करेंगे इस तरह से। ये नीचे के एजेस नज़र आ रहे हैं, नीचे वाला एरिया, इसको हम जो है वो किसी भी प्रिसाइज ब्रश से ब्लेंड करेंगे। इस ब्रश का साइज़ भी आप बगौर देख सकते हो, ठीक है। अब जब कलर को हमने आसानी से लगा दिया तो then आपने अपना नेक्स्ट ब्रश उठाना है जो थोड़ा सा क्लीन होगा, और फिर उसको उठाने के बाद आपने उसकी करनी है स्मूथ सी ब्लेंडिंग, ताकि उसके एजेस ब्लेंड हो जाएं और वो एक शेडो सा जनरेट हो जाए। ये एजेस जो हैं हम अब इसके ब्लेंड कर देंगे। यही मेथड हम अपने आइज़ पे करते हैं। उसके बाद हमारी जो आई होती है वो एक थ्री डी इफेक्ट देती है, बहुत ही कंप्लीट सा मेकअप का लुक नज़र आता है। बहुत सारे लोग ये स्किप करते हैं, मैंने बहुत देखा है मेकअप में, तो ये स्किप नहीं करना आपने। मैं हल्का सा ऊपर भी वो शेडो दे देती हूँ जो कि हमने स्टडी किया था। ये क्रीज लाइन को मैं हल्का सा शेडो दे रही हूँ ताकि जो है प्रॉपर आई आपको नज़र आने लगे, और हल्की सी मैंने ब्रो बोन को भी हाईलाइट दे दिया है, ठीक है ना, shimmer अप्लाई कर लिया यहाँ पे। आपने कॉर्नर पे भी ग्लो देनी है ताकि आपकी आँख काली काली दबी दबी ना लगे, क्योंकि अक्सर कॉर्नर वाला एरिया जो है वो डार्क डार्क सा हो जाता है, तो यहाँ पर आपने ग्लो देनी है। तो ये सारा पैटर्न ये आपको अच्छे से समझना है कि ये कौन कौन सा एरिया है, इसका नाम क्या होता है, ताकि जब आप क्लाइंट पे काम करते हैं या अपने ट्रेनर्स के साथ बातें बातचीत कर रहे होते हैं तो आपको इन सब चीज़ों के नेम पता होते हैं, तो बहुत ही अच्छी सी आपकी आपका इंप्रेशन जाता है। तो ये चीज़ें आपको पता होना बहुत ज़रूरी है। अब नेक्स्ट क्या है कि प्रोडक्ट्स को आपने समझ लिया, अपना अपने इसको अप्लाई कब कब करना है, स्टेप्स आपने समझ लिए, और अपना प्लानर तैयार करना है ये भी समझ लिया। हम नेक्स्ट जो है अपने eye makeup के अंदर कलर कॉम्बिनेशंस को समझने वाले हैं कि ये जो, खैर ये तो या सारा मैस हो गया, कल सारा ग्लिटर इस पर मेरा गिर गया।
ये तो खैर होता रहता है, इसे भी हमने क्लीन करना है। अब ये सारे शेडो नज़र आ रहे हैं, पर्पल की रेंज है, रेड की रेंज है, ग्रीन की रेंज है। अब इन सब कलर के कॉम्बिनेशन को स्टडी करेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास के अंदर, कलर मिक्सिंग कैसे करें, कॉम्बिनेशन कैसे बनाएं और एक दूसरे को मिक्सिंग करके नया कलर किस तरह बनाना, ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में आप लोगों को लाइन से समझाने वाली हूँ, बिल्कुल नहीं मिस कीजिएगा। अब ये सारी चीज़ें आज के मेकअप में हमने ये चार ब्रशेज़ यूज़ किए हैं और अगर ग्लिटर होता तो मैं ये ब्रश भी यूज़ करती, बट हमने ग्लिटर नहीं लगाना था। This is the makeup look for beginners, even कि हम ये प्रोफेशनली भी करते हैं, बहुत ज़्यादा ये लुक करवाई जाती है। I hope कि आपको आज की वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपना कमेंट ज़रूर डालना है कि हमने प्रेस shimmer को बेस्ट एप्लीकेशन किस तरह देनी है, किस तरीके से या किस टेक्निक से प्रेस shimmer अप्लाई किया जाता है। कमेंट सेक्शन में मेरे स्टूडेंट्स आ जाएं, फटाफट से आंसर दे दीजिए। और सर्टिफिकेट के लिए जिन लोगों ने अप्लाई किया है, आप लोग मैसेज का रिस्पॉन्स करके रजिस्टर्ड हो जाएं। Thank you so much for watching this video. अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।